नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं VimarshNews. अंधाधुंध रासायनिक खादों के प्रयोग से हमारी धरती हर रोज जहरीली होते जा रही है। जहरीली धरती के कारण न केवल पर्यावरण प्रदूषण की समस्या खड़ी हुई है, बल्कि हमारा आहार भी जहरीला होते जा रहा है। और जहरीले आहार के कारण मनुष्य के सामने आज स्वास्थ्य की सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। इन्हीं समस्याओं से निजात दिलाने के लिए 70 साल के एक बुजुर्ग राजनेता ने एक बड़ी मुहिम छेड़ी है। धरती को कैसे विष रहित करना है, कैसे विष रहित भोजन पाना है, इसके लिए भोजपुर के बहियारा गांव में किसानों को ट्रेंड किया जा रहा है। यह सिलसिला चल पड़ा है। देश के कई राज्यों में एक साथ इस तरह के प्रशिक्षण शिविर चल रहे हैं। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
प्राकृतिक खेती से जब हम पिछले सत्तर वर्षों में विमुख हुए और रासायनिक खेती के चंगुल में फंसे, तो शुरू में तो लगा कि उत्पादन बढ़ रहा है, लेकिन धीरे-धीरे लोगों को समझ में आने लगा कि ऐसी बीमारियां जो कि पहले कभी थी ही नहीं, वो आ गई। ज़्यादातर लोगों को डायबिटीज़ होने लगा, लोग ब्लड प्रेशर के शिकार होने लगे। किसान विष बो रहे हैं, विष उगा रहे हैं, विष काट रहे हैं, विष खा रहे हैं, वही विष बेच रहे हैं बाज़ार में, तो पूरा विषाक्त माहौल हो गया। तो हमने कहा कि नहीं, ये तो गलत है, हमको तो वापस जाना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर अपने गांव में, फिर हमारे Dehradun में हमारा फार्म है, वहाँ हमने काम शुरू किया। तो हमने यहाँ पर अपने गांव में, फिर हमारे Dehradun में हमारा फार्म है, वहाँ हमने काम शुरू किया।
जी हाँ, आपके भोजन में जहर है। आप जो दूध पी रहे हैं उसमें जहर, जो अनाज खा रहे हैं उसमें जहर, जो फल सब्जियां खा रहे हैं उसमें जहर। ऐसा कोई भी खाद्य पदार्थ नहीं है जिसमें जहर नहीं हो। मात्रा थोड़ी कम बेसी हो सकती है। ज़रूरत से ज़्यादा रासायनिक खादों और कीटनाशकों के प्रयोग से धरती भी जहरीली हो रही है। हालात यह है कि हमारे पास अब ऐसे बीज भी नहीं बचे जो हाइब्रिड नहीं हो। हाइब्रिड के कारण सभी खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता, उसका स्वाद, उसका असली रस सब खत्म है।
इस विकराल समस्या से निजात दिलाने के लिए पूर्व सांसद बीजेपी के कद्दावर नेता R.K.Sinha ने राष्ट्रव्यापी मुहिम छेड़ा है।
ये किसानों के लिए natural farming with multi layer farming, इसका कॉन्सेप्ट है मल्टी लेयर फार्मिंग। तो कम जगह पे कैसे आप ज़्यादा चीज़ ज़्यादा कमाई हो। जैसे आप देख रहे हैं शहर में जब पॉपुलेशन बढ़ रहा है, ज़मीनें कम हो रही तो लोग मल्टी फ्लैट बना रहे हैं, फ्लैट के ऊपर फ्लैट बना रहे हैं। वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी है। हम एक ही ज़मीन पे, एक ही रिसोर्स से, एक ही पानी से, एक ही खाद से हम पांच फसल उगा रहे हैं और आपकी आमदनी जो है वो सालों भर हो रही है। जनरली आप क्या करते हैं, एक फसल उगाया, जब वो पक के निकला तब आप उसको बेचते हैं, फिर अगले फसल की तैयारी करते हैं। यहाँ फसल आपने आज लगाया और अगले महीने से आपका इनकम चालू है। और चार फसल हम लगाते हैं, एक ज़मीन के नीचे, एक ज़मीन के ऊपर, एक क्रीपर पे और एक ऊपर पे। तो चार फसल है तो आपका निकलता गया फसल, आप बेचते जाइए और कमाते जाइए। ये खर्चा सिर्फ एक स्ट्रक्चर बनाने का है। ये भी आप देखिए बांस से बना हुआ है। बांस आपके गांव में, आपके खेत में अगर बांस है तो आप बांस से बनाइए। बांस का बनाना है, ऊपर ये फूस डालना है, तार से बांधना है, ये आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। और आप ये जो स्ट्रक्चर बनाते हैं ये पाँच साल चलता है। एक साल में सिर्फ पैंतालीस हज़ार का खर्चा है। और खाद आपका अगर खुद खाद बना रहे हैं तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये खाद लगा, तो साठ हज़ार रुपये आप खर्च करते हो तो कम से कम चार गुना तो गारंटी जो इसके जो जनक है आकाश चौरसिया जी, जिन्होंने कम से कम देश में पच्चीस सौ हज़ार लोगों की ट्रेनिंग दी है और पिछले दस साल से ये काम कर रहे हैं, ये प्रूफ है कि मिनिमम चार गुना आपका इनकम बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और सबसे बड़ी बात जो है वो आप पॉइजन फ्री खाना खा रहे हैं। जो हमारे अवसर ट्रस्ट के जो हमारे चेयरमैन R.K.Sinha जी, उन्होंने एक, एक अभियान चलाया कि हर थाली में विष मुक्त भोजन मिलना चाहिए, कोई उसमें पॉइजन फ्री फूड सबके लिए होना चाहिए। ये भी हमारा फंडामेंटल राइट है।
भोजपुर के बहियारा गांव में किसानों के लिए आठ दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। कृषि वैज्ञानिक आकाश चौरसिया बता रहे हैं कि कैसे छोटे किसान भी अपनी छोटी जमीन पर एक बार में पांच फसलें उगा सकते हैं, अपनी आय दुगनी चौगनी कर सकते हैं और सालों भर की कमाई कर सकते हैं। धरती भी शुद्ध रहेगी, भोजन भी शुद्ध मिलेगा।
चार से पाँच फसल हम पाँच फसल प्राप्त कर सकते हैं। आ ये जो हमारी छज्जा ये बन रहा है तो ये धूप जो पौधों के लिए होती है, ऐसे सौ परसेंट ओपन में हो मिलता है धूप। इसमें है जो पौधों को पचास परसेंट धूप मिलेगा तो पौधे हमारा सुरक्षित रहेंगे, काम करने वाले को भी सुरक्षित होंगे, पौधे भी हमारा पांच प्रकार के इसमें फसल ले रहे हैं। नीचे बेड जो है, बेड में हम अदरक प्राप्त कर रहे हैं। बेड के ऊपर जो है पत्ती वाली सब्जियां लगा रहे हैं, जैसे कि मेथी, धनिया, पालक, ये सब सारा पौधे ले रहे हैं।
तो ये सालों भर हो जाता है पत्ते वाले
हाँ, ये हाँ पत्तों वाले प्रतिमा आपको मिलते रहेगा। आ, ये इसमें है कि मान लीजिए आप चार प्रकार के फसल ले रहे हैं तो उसके लिए चार प्लॉट की ज़रूरत पड़ेगी। आ, इसमें फ़ायदा है कि एक ही प्लॉट में आप सारा फसल प्राप्त कर ले रहे हैं।
रविवार को भोजपुर जिले के बहियारा में चल रहे प्रशिक्षण शिविर के समापन के मौके पर कई राजनेता से लेकर आम लोगों ने जैविक खेती के नए प्रयोगों को देखा, जाना, समझा। पूर्व सांसद R.K.Sinha के पैतृक आवास परिसर में ही आप देख पाएंगे खेती बाड़ी और पशुपालन के देसी तरीके।
देसी गायों का शुद्ध दूध, कोल्हू में पेरा हुआ शुद्ध तेल, पशु चारा, रसीले फलों का स्वाद, सब कुछ आपको यहाँ मिलेगा। तो अगर आपके पास भी है थोड़ी सी ज़मीन तो आप भी ये प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो खेती बाड़ी को अपनाइए, धरती को शुद्ध बनाइए, शुद्ध भोजन पाइए। ये पर्यावरण का संरक्षण भी है और अपने स्वास्थ्य और शरीर की रक्षा भी। इस धरती को और खूबसूरत बना के और शुद्ध बना के आगे आने वाली पीढ़ी को सौंपना है, ये आपकी जिम्मेदारी भी है। तो R.K.Sinha के इस मुहिम में आप भी जुड़िए, जुड़ जाइए VimarshNews के साथ। इस तरह के अनेक खबरें हमारे पास हैं और इस तरह के अनेक प्रयोगों से जुड़ी खबरें हम आपको दिखाते रहेंगे। देखते रहिए VimarshNews. नमस्कार।